नमस्कार, मैं हूं रुचि शर्मा। वेब थ्री की तमाम बड़ी खबरें लेकर हाजिर हैं हम। हाल ही में जारी mobile strategy game Heroes of Mavia ने आज अपना मेविया टोकन लॉन्च किया है। गेम में लगभग दस हजार Ethereum NFT लैंड प्लॉट्स के होल्डर्स के साथ एक लाख प्लेयर्स के लिए एक एयर ड्रॉप आयोजित किया। Ethereum पर मेविया टोकन मंगलवार को शुरू हुआ और कॉइन गेको के डेटा के अनुसार इसका मूल्य लगभग 36 परसेंट बढ़कर लगभग 3.1 डॉलर्स की मौजूदा कीमत पर पहुंच गया। प्लेटफॉर्म ने बायबिट और crypto डॉट कॉम जैसे एक्सचेंजेस पर लगभग 95 मिलियन डॉलर्स मूल्य की ट्रेडिंग वॉल्यूम की सूचना दी, जिसकी वर्तमान मार्केट कैप 92 मिलियन डॉलर से अधिक है। स्क्राई स्टूडियोज द्वारा विकसित हीरोज ऑफ मेविया एक आईओएस और एंड्रॉइड स्ट्रैटेजी गेम है जो smash mobile hit Clans of Clash के दृष्टिकोण में बहुत समान है। हालांकि Heroes of Mavia Mavia crypto token को लागू करेगा और स्क्राइस ने एनएफटी लैंड प्लॉट्स बेचे हैं जिन्हें गेम में एकीकृत किया जाएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। लोकल मीडिया के अनुसार Thailand ने देश को डिजिटल एसेट सेंटर के रूप में विकसित करने के प्रयास में cryptocurrency trading पर अपना value-added tax एग्जेम्पशन बढ़ा दिया है। बैंकॉक पोस्ट ने बुधवार को बताया कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने crypto trading से होने वाले लाभ पर 7 परसेंट value-added tax का भुगतान करने की आवश्यकता को सस्पेंड करके नियमों में ढील दी है। रिपोर्ट के अनुसार टैक्स एग्जेम्पशन की अवधि बिना किसी एक्सपिरेशन डेट के 1 जनवरी 2024 से प्रभावी हो गई है। crypto trading पर VAT exemption Securities and Exchange Commission द्वारा रेगुलेटेड ब्रोकर्स और डीलर्स तक भी फैली हुई है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने आगे की टिप्पणी के लिए द ब्लॉक के रिक्वेस्ट का तुरंत जवाब नहीं दिया। Thailand ने देश में शॉप सेट अप करने के लिए बाइनेंस जैसे कुछ ग्लोबल crypto एक्सचेंजेस को आकर्षित किया है। पिछले महीने बाइनेंस ने घोषणा की कि गल्फ बाइनेंस, बाइनेंस और Thailand की गल्फ इनोवा के बीच एक जॉइंट वेंचर ने नवंबर में इनवाइट ओनली टेस्ट के बाद Thailand में जनरल पब्लिक के लिए crypto एक्सचेंज सर्विसेज शुरू कर दी हैं। बाकी अहम खबरों के लिए करते हैं विशाखा का रुख।
बिटकॉइन माइनर द्वारा cryptocurrency माइनिंग रिवॉर्ड को हाफ करने से पहले चार नई माइनिंग फैसिलिटीज खरीदने पर सहमति जताने के बाद क्लीन स्पार्क 2024 की पहली छमाही में अपनी हैश रेट को दोगुना करने के लिए तैयार है। क्लीन स्पार्क ने 6 फरवरी को घोषणा की कि उसने मिसिसिपी में 19.8 मिलियन डॉलर्स में तीन bitcoin mining फैसिलिटीज खरीदी, जो खरीद को अंतिम रूप देने के बाद तत्काल 2.4 एक्साहैशेस पर सेकंड को प्रोड्यूस करेंगी। फर्म 6.9 मिलियन डॉलर्स में डाल्टन, जॉर्जिया में एक एडिशनल माइनिंग फैसिलिटी खरीदने पर भी सहमत हुई, जो कि 0.8 एक्सा पर सेकेंड प्रोड्यूस करेगी। हालांकि ये फैसिलिटी अंडर कंस्ट्रक्शन है और अप्रैल 2024 तक तैयार नहीं होगी। इसकी घोषणा के अगले दिन क्लीन स्पार्क के शेयर्स में 12 प्रतिशत की बढ़त देखी गई। अपने सैंडविल्स एक्सपेंशन के इमिनेंट एनर्जाइजेशन के साथ, जो फर्म की हैश रेट में 6 एक्साहैशेस पर सेकंड जोड़ने के लिए तैयार है, क्लीन स्पार्क को उम्मीद है कि 2024 के फर्स्ट हाफ के दौरान इसकी ऑपरेटिंग हैश रेट कम से कम 10 एक्साहैशेस पर सेकंड से 20 एक्साहैशेस पर सेकंड तक दोगुनी हो जाएगी। अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। भारतीय crypto अग्रणी निश्चल शेट्टी और अविनाश शेखर पाई 42 का अनावरण करने के लिए एकजुट हुए हैं, जो भारत के crypto परिदृश्य में एक अभूतपूर्व योगदान है। पाई 42 का उद्भव देश के डिजिटल करेंसी एंथुसियास्ट के लिए एक महत्वपूर्ण क्षण है, जो कि विशेष रूप से इंडियन ट्रेडर्स की ज़रूरतों के लिए तैयार एक लोकलाइज्ड प्लेटफॉर्म की पेशकश करता है। पाई 42 ने रुपी डिनोमिनेटेड फ्यूचर्स एक्सचेंज के रूप में परिदृश्य में कदम रखा है, जिससे कि रणनीतिक रूप से भारत के भीतर डेरिवेटिव ट्रेडिंग की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए डिजाइन किया गया है। इंडियन मार्केट की प्रेफरेंसेस और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के अनुरूप एक प्लेटफॉर्म की आवश्यकता को पहचानते हुए पाई 42 का लक्ष्य crypto trading के लिए एक सिक्योर और एक्सेसिबल वेन्यू प्रदान करके इस जगह को भरना है। ट्रांसपेरेंसी और रेगुलेटरी एडहेरेंस सुनिश्चित करने के लिए पाई 42 ने एंटी मनी लॉन्ड्रिंग गाइडलाइंस को बनाए रखने की अपनी प्रतिबद्धता को मजबूत करते हुए फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट के साथ रजिस्टर करने की प्रक्रिया शुरू की है। रेगुलेटरी कंप्लायंस का प्राथमिकता देकर और मजबूत सिक्योरिटी मेजर्स को लागू करके पाई 42 का लक्ष्य इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स के बीच समान रूप से विश्वास पैदा करना है। ओवर टू यू रोशनी।
सात फरवरी को crypto news के साथ साझा की गई एक प्रेस रिलीज के अनुसार मेटामास्क ने यूजर्स के लिए सीधे crypto खरीदारी को सक्षम करने के लिए रॉबिनहुड के साथ कोलैबोरेट किया है। मेटामास्क के डेवलपर कंसेंसस और रॉबिनहुड मार्केट्स इनकॉर्पोरेशन ने संयुक्त रूप से मेटामास्क वॉलेट के साथ रॉबिनहुड कनेक्ट के इंटीग्रेशन की सुविधा प्रदान की है। ये पार्टनरशिप यूएस में यूजर्स को मेटामास्क के इंटरफेस से सीधे रॉबिनहुड के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के माध्यम से cryptocurrency खरीदने की अनुमति देती है। कोलैबोरेशन का उद्देश्य crypto ट्रांजैक्शन एक्सपीरियंस को सरल बनाना है। मेटामास्क यूजर्स को डिजिटल एसेट के साथ जुड़ने के लिए एक कुशल, सुरक्षित मार्ग प्रदान करने के लिए रॉबिनहुड के लो कॉस्ट ऑर्डर इंजन का लाभ उठाना है। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। ऐसी वेब थ्री से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए थ्री डॉट TV. ऐसी और ज़्यादा अपडेट्स के लिए हमारी वेबसाइट www.3versetv.io पर लॉग ऑन करें या फिर स्कैन करें Q R code. Thank you.